अभी कटहल का मौसम चल रहा है तो मैं आपके लिए लेके आई हूँ सभी को पसंद आने वाली kathal ki sabji, जो बहुत ही सुपर टेस्टी बनती है। मेरी तरीके से kathal ki sabji बनाएँ और सुपर टेस्टी स्वाद पाएँ। हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ सिमरनजीत। तो चलिए मेरे किचन में मैं बताती हूँ kathal की मसालेदार सब्ज़ी कैसे बनती है। मसालेदार kathal ki sabji बनाने के लिए जिन जिन इंग्रेडिएंट की ज़रूरत होगी वो मैं आपको बताती हूँ। तो फ्रेंड्स, हमें, मैंने दो कटहल ले लिए हैं छोटे साइज़ के। प्याज ले लिए हैं पाँच पीस, लहसुन की कलियाँ ले ली हैं दो, टमाटर और थोड़ा तेज़पत्ता और मिर्च ले ली है मैंने। इतने इंग्रेडिएंटों की ज़रूरत है। मैंने गैस ऑन की, उसमें पानी गर्म किया। कटहल को छील लेना है अच्छी तरीके से, उसको काट लेना है छोटे-छोटे टुकड़ों में। मैंने नमक डाला, हल्दी डाली पानी में और उसी में मैंने कटहल डाल दिया, जो छोटे-छोटे पीसेस में काटा था मैंने कटहल को। इधर मैंने प्याज और लहसुन को काट के तैयार कर लिया है अच्छी तरह से। इसी तरह चॉप करना है प्याज को, लंबे लंबे कट करना है। और लहसुन को मैंने कूट लिया है अच्छी तरह से। मीडियम फ्लेम में कटहल को बनाने में आधा घंटा लगेगा। सारा पानी सूख गया है कटहल में ही। मैंने उसी कढ़ाई को फिर से चढ़ा दिया है। उसमें मैंने एक बड़ा चम्मच तेल लिया है। तेल में कटहल को गोल्डन ब्राउन होने तक भून लेना है। उसका स्वाद बढ़ जाता है, सब्जी का स्वाद बढ़ जाता है kathal ki sabji का, अगर उसको फ्राई कर लें अच्छे तरीके से कटहल को। तो मेरे तरीके से kathal ki sabji बनाएं, बार बार बनाने का मन करेगा और बहुत ही सुपर टेस्टी बनती है kathal ki sabji। एक बार ज़रूर ट्राई करें बनाने का। तेज़पत्ता डाला है तेल में, जीरा डाला है, लंबे लंबे प्याज कटिंग किए हैं मैंने, उसको इसी तरह डाल देना है। इसी तरह डाल के तेल में फ्राई कर लेना है। वही गोल्डन ब्राउन होने तक इसको फ्राई करना है। प्याज भूनने में थोड़ा टाइम लग जाता है। उसी में मैंने टमाटर भी डाल दिए हैं और टमाटर को दो, टमाटर एक ही डाला मैंने बड़ा साइज का। इसमें देखिए मैंने लहसुन भी डाल दिए। अब टमाटर जब थोड़ा सा गल जाएंगे प्याज के साथ तो उसका फिर ऊपर का जो स्किन है वो निकल जाता है। प्याज के साथ उसे भूनते जाना है टमाटर को भी। थोड़ा टाइम लगता है प्याज को भूनने में, लेकिन स्वाद तो इसी का ही आता है। इधर मैं तब तक मसाला और कश्मीरी लाल मिर्च। इन सबको ले करके मैं थोड़ा पानी डाल के थोड़ी देर के लिए पानी में घोल के छोड़ देती हूँ। इसमें थोड़ा गरम मसाला भी डाल दिया है मैंने। इसे मैं गरम पानी में डाल के छोड़ देती हूँ। ये है ये है कसूरी मेथी और थोड़ा सा अदरक का चूर्ण डाला मैंने। इन सबको मैंने घोल तैयार करके रख दिया है, एक पेस्ट बना दिया। देखिए इस तरह से टमाटर गल गए हैं तो टमाटर का इस तरह से स्किन, ऊपर का जो स्किन है वो निकल जाता है इसी तरीके से। उसे निकाल देना चाहिए, तब अच्छा से वो टमाटर प्याज में मिल जाएगा। इस इस स्टेज में इसमें मैंने पेस्ट जो घोल के तैयार रखा था उसे डाल दिया है। मसालेदार सब्ज़ी बनेगी और बहुत ज़्यादा सुपर टेस्टी बनेगी। जो कटहल मैंने फ्राई करके रखे थे उसे मैंने इसमें डाल दिया। कटहल को तो पहले ही मैंने बॉईल कर लिया था, इसलिए थोड़ा सा पानी डालना है उसमें, एक कप जितना पानी डालें और आँच हमेशा मीडियम रखें, फ्लेम हमेशा मीडियम रखें। मीडियम फ्लेम में इसे थोड़ी देर तक पकाएँ, जितना रस चाहिए आपको उस तरह से रस मिसी टाइप की बनाएँ। और मसालेदार kathal ki recipe बन के तैयार हो गई है। देखिए कितनी ज़्यादा एकदम सुपर टेस्टी नज़र आ रही है masaledarkathalkirecipe. Recipe अच्छी लगी हो तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में फिर एक नई रेसिपी के साथ। Thank you.